करगोन जिले गाउसन में हर वर्ष रिसी पंचेमी के अगले दिन यानी चोथ के दिन भिलेट बाबा के सिवक नागलवाडी पहुचते हैं वहाँ पहुच कर राद भार नीचे गादी पर भजन भक्ति करते हैं सुबह सभी सिवक पहाड के नीचे काजल देवी की जीरी में इस्नान कर नंगे पेर भजन करते हैं भक्ति करते हुए शिखर्ध हम पहुचते हैं यहां पहुचने पर सभी सिवक बाबा के मंदीर में पवन लेकर बाबा का पान वीड़ा खाते हैं बाबा की गादी गाउसन में कई वर्ष्टों से लगती आ रही है जिसमें जीले की कई गाउवों से सिवक जुड़े हैं जिस प्रकार नाक पंचमी पर विशाल रेली का अयोजन गाउसन में रहता है उससी प्रकार रिशी पंचमी पर भी नागलवाडी में सभी सिवक न धागा बानते हैं तत्पस्याद बाबा नाकलवाली शिकरदाम का भंडार प्रसादी करन कर अपने अपने गाउ परस्तान करते हैं गाउसन से गोलु पाटिदार की रिपोर्ट न धागा बानते हैं गाउसन से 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 गाउसन स कि ग्ष्र वेच के वाला है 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 आप देख रहे हैं हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें